गले की इंफेक्शन से छुटकारा दिलाता है इमली का पानी अक्सर सर्दियों के मौसब में बहुत लोगों को सर्दी जुकाम की समस्या होती है वैसे तो ये आम समस्या है पर सर्दी जुकाम हो जाने पर गले में भी इंफेक्शन हो जाता है जिसके कारण गले में दर्द या फिर खराश हो जाती है इस कारण कुछ भी खाने पीने में तकलीफ होती है आज हम आपको कुछ ऐसे घरेलू नुस्खे बताने जा रहे हैं जिनके इस्तमाल से आपके गले का इंफेक्शन ठीक हो जाएगा नमश्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल नैचरल नुस्खे में जिसमें हम आपको कुदरत के अनमोल, फल, फूल, सबजियों और आपको स्वस्त रखने वाले उनके गुणों से रूब-रू कराते हैं जो जानकारी आजकल की भाग दोड़ भरी जिंदगी में आप लोगों के लिए बेहत जरूरी होती है इसलिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें दोस्तों अगर आपके गले में सर्दी जुकाम के कारण इंफेक्शन हो तो इससे आराम पाने के लिए इमली के पानी से कुल्ला करें इमली में भरपूर मातरा में विटमिन C होता है जो की गले के इंफेक्शन को दूर करने में मदद करता है गले के infection को दूर करने के लिए नेमित रूप से रात को सोने से पहले एक गिलास गरम दूद में एक चमच हल्दी चुटकी भर काली मिर्च डाल कर पीएं ऐसा करने से गले का infection ठीक हो जाता है लहसुन में भी भरपूर मात्रा में natural antiseptic गुण होते हैं जो की infection को दूर करने का काम करते हैं गले के infection को दूर करने के लिए लहसुन की एक कली को मुँ में रख कर चूसे ऐसा करने से आपका गले का infection ठीक हो जाएगा हम आशा करते हैं कि हमारे इस वीडियो से आपको लाप जरूर मिलेगा आज के लिए बस इतना ही अगले वीडियो में फिर से कोई नया नुस्खा लेकर हम आपके सामने हाजिर हो जाएगे आपकी राय और सुझाव हमारे वीडियो की कमेंट सेक्शन में लिखकर आप हमें बता सकते हैं सब्सक्राइब करें हमारा चैनल नैचरल नुस्खे और बेल आइकन को दबाएं लेटेस्ट कुद्रती नुस्खों से जुड़े वीडियो सबसे पहले देखने के लिए